ओम शांति। आज बड़ी खुशी की बात है कि मुझे बताया गया कि बाप दादा के साथ का अनुभव जीवन बदलने वाला। तो सबसे पहले तो मैं ये बता दूँ कि बाप दादा की गोद में हम आए कैसे। जो वर्तमान समय अयोध्या है, फैज़ाबाद, वहाँ के हम एक गांव के रहने वाले जिसका नाम रेवना है और वो एक रियासत हुआ करती थी। हमारे लौकिक पिताजी लखनऊ आए हुए थे। लौकिक चाचा जी ने कहा कि यहाँ पर ब्रह्मा कुमारी बहनें परमात्मा से मिलाती हैं, उनका दर्शन कराती हैं। हमारे लौकिक पिताजी बहुत शास्त्र पढ़ते थे, सारे अध्ययन करते थे, चार वेद, छः शास्त्र, अठारह पुराण, उपनिषद, पूरा एक रूम को लाइब्रेरी बना रखा था। कर्म कांड को नहीं मानते थे, पूजा पाठ को नहीं मानते थे, आर्य समाजी विचारधारा के थे। लेकिन जब चाचा जी ने कहा कि आप चलिए ब्रह्मा कुमारी बहनें भगवान से मिलाएंगी, तो बहुत खुशी से गए, क्योंकि वेदों शास्त्रों को पढ़ा करते थे। और जाने के बाद हमारी आदरणीय शांतामणि दादी जी उस समय ब्रह्मा कुमारी आश्रम जो लखनऊ में था उसकी वो टीचर थी। सात दिन का कोर्स हमारी आदरणीय दादी जी ने कराया और सात दिन में लौकिक पिताजी को पक्का निश्चय हो गया, परमात्मा इस धरा पर आए हुए हैं। कोई प्रश्न नहीं था, कोई संशय नहीं था, कुछ भी नहीं। तो जब वापस गांव जाने लगे तो दादी जी ने कहा कि आप रुक जाइए दो चार रोज़, अपनी सरस्वती माँ जगत अम्बा पधार रही है, तो उनका आप मिल के जाइएगा। पिताजी को लगा कि जब सरस्वती माँ आ रही है, जगत अम्बा जिसको मम्मा भी कहते हैं, तो क्यों ना हम मिल कर के जाएं। जब मम्मा से मिले, मम्मा की क्लास किया, उस समय इतनी संख्या तो नहीं होती थी, मम्मा के क्लास में ही बीस पच्चीस लोग आते थे। शुरुआत थी, ये बात है 1960 की।
मम्मा ने कहा, भगवान जो धरा पर आया है जन जन को संदेश देना है। हर आत्मा अपना खोया हुआ वर्षा बाप से ले ले कल पहले वाला। इसका प्रचार प्रसार कौन करेगा? ये बेहद की सेवा में कौन निकलेगा? तो किसी ने सभा में हाथ नहीं खड़ा किया। हमारे लौकिक पिताजी ने खड़ा किया कि मम्मा हम करेंगे। मम्मा बोली अच्छा ऐसा करो, क्लास के बाद मेरे से आके मिलो, फिर मैं आपको बताऊंगी। तो मम्मा के पास आए और मम्मा से मिले सामने बैठ के। मम्मा ने सारा समाचार पूछा, क्या करते हो और कितने बच्चे हैं, कितनी ज़िम्मेदारी है आपके ऊपर, सारा बताया। फिर मम्मा ने बोला कि नहीं, आपके ऊपर बहुत जिम्मेदारियां हैं, अभी बच्चे छोटे हैं। चैरिटी बिगिंस एट होम, पहले आप जाइए अपने परिवार वालों को ज्ञान दीजिए, ये बच्चे ही सेवा में निकलेंगे, आपको नहीं निकलना है, आप बच्चों की सेवा करनी है। कैसे करें मम्मा? मम्मा ने शांतामणि दादी जी को बुलाया, कहा इन्हों को दो चित्र हुआ करते थे उस समय में, झाड़ और त्रिमूर्ति, कल्प वृक्ष और त्रिमूर्ति, नीचे सृष्टि चक्र। वो दो चित्र हमारे पिताजी को दिलाया, कहा ये अपने घर में लगा दो और इसी से ज्ञान सुनाना सबको। और कुछ पुरानी मुरलियाँ दिला दी। पिताजी लेकर के पहुँचे और बहुत खुशी खुशी हम सबने कहा क्या लाए हैं, कोई मिठाई कोई फल, तो बच्चों को तो यही चाहिए कि बहुत अच्छी चीज़ लाया हूँ, आप सभी देखिए सुनिए। सबको बिठा के बताया कि शाम से क्लास शुरू करेंगे, जिसको बैठना है वो बैठे और ये सुने कि परमात्मा कैसे सृष्टि पर अवतरित हो चुके हैं और वो नर से नारायण, नारी से लक्ष्मी बना रहे हैं। तो नर को नारायण, नारी को लक्ष्मी, ऐसा ऊंच पद देने वाला परमात्मा सृष्टि पर आ चुके हैं। हम सबने कह दिया हाँ हाँ हम बैठेंगे, हम लोग सुनेंगे। माँ से बोले एक रूम खाली करो, उसको साफ सुथरा करो, वही क्लासरूम बनाएंगे। वो तैयार हो गया क्लासरूम। उस समय गांव के अंदर लाइट नहीं होती थी, लालटेन जला करती थी। तो लाल पेपर लेकर के गए थे। जब योग करना होता था तो उसी लालटेन के ऊपर उसका कवर चढ़ा देते थे, तो सारी लाइट लाल हो जाती थी। जब मुरली सुनने का ज्ञान टाइम आता था तो कवर हटा देते थे तो वाइट लाइट हो जाती थी, सफ़ेद बत्ती जल जाती थी। तो इस तरह से योग का वातावरण तैयार करते थे। हम सभी योग भी लगाते थे, ज्ञान भी सुनते थे। कुछ समय के बाद वो बाबा की मुरली समाप्त हो गई। तो ये तो दादी ने भी नहीं बोला, मम्मा ने भी नहीं बोला कि आप यहाँ से कनेक्शन रखेंगे तो मुरलियाँ मिलती रहेगी। पिताजी ने जो त्रिमूर्ति चित्र के अंदर कॉर्नर पे पांडव भवन का पता लिखा हुआ था, उसी को देख करके बाबा को पत्र लिखा कि बाबा इस प्रकार से हम आए और ऐसे हम कर रहे हैं, तो आप हम क्या करें, आगे कैसे ज्ञान को बढ़ाएँ। बाबा ने तुरंत मुरली का पैकेट भिजवा दिया। हम लोग देख करके पाके इतने खुश हो गए कि जैसे कोई बहुत बड़ा कारून का खजाना मिल गया, भगवान ने डायरेक्ट भेजा है। उस समय उसको माथे लगाए, उसको चूमा पैकेट को, मुरली देख देख के बड़े खुश हो रहे थे। मुरली को नैनों पर रखा कि कोई बहुत कीमती चीज़ आई है जो सारा जीवन को पलटाने वाला है। कुछ दिन के बाद सिलसिला चलता रहा, मुरलियाँ आती रही, पढ़ते रहे। लौकिक पिताजी रोज़ का समाचार बाबा को पत्र में लिखते थे और क्लास में कौन आया, कितने आ रहे हैं, कितनी धारणा वाले हैं, रोज़ का समाचार लिखते थे। लेकिन एक दिन वो भी आ गया छः मास के बाद, जब हमारी छोटी बहन ट्रांस में जाती थी, बाबा को भोग लगाती थी। लौकिक पिताजी को ये पक्का निश्चय था कि ये ट्रांस में जाती है और भोग लगाती है और जो मैसेज ऊपर से लाती है ये बिल्कुल सही ला रही है, क्योंकि शांतामणि दादी ट्रांस में जाती थी तो उनका सब देखा हुआ था, उनका अनुभव दादी का सुना हुआ था, तो इसलिए पक्का हुआ कि हाँ ये ट्रांस में जाती है। तो उसने एक दिन आके बोला कि ये जो बाबा इस चित्र में बने हुए हैं, जिनकी तस्वीर है झाड़ में, उसकी जड़ में कल्प वृक्ष के, ये बाबा वहाँ मिलते हैं वतन में, और वो हमको कह रहे हैं कि तुम लोग को आना है, कानपुर आ जाओ, मैं आ रहा हूँ, आके मेरे से मिलो, तो शिव बाबा से मिलने आना है तो आओ। तो वो तो बाबा ने बता दिया, उसने नीचे आके मैसेज दे दिया। लौकिक पिताजी ने कहा कैसे मिलेंगे, कहाँ मिलेंगे, कैसे जाएंगे।
गई बाबा से पूछा तो बाबा ने पूरा एड्रेस उसको बता दिया कि हम कहाँ पर आएँगे और तुम लोग को कहाँ पर आना है। वो आके उसने एड्रेस बताया। उसी एड्रेस पर हम लोग सब तैयारी किए कि चलो बाबा से मिलने चलते हैं। लेकिन हमारी क्लास में जो गाँव के और भाई लोग आ रहे थे और नियम धारणा पर चलने लगे, पक्के निश्चय बुद्धि हो गए, उनके घर वाले विरोध करते थे। और ये तो पता दो बात का विरोध है, एक खान पान का, एक पवित्रता का। इतना विरोध करते थे कि वो योग में बैठे तो उनको पत्थर मार के जाते थे। रात को उनका बिस्तरा गीला कर देते थे सोने के लिए कि ये छोड़ें आश्रम ना जाए, टार्चर करते थे। वो लोग का कहना कि आप लोग तो चले जाएँगे, बाबा से मिलेंगे, हम कैसे जाएँ, हमें भी ले चलिए, रोने लग जाते थे। ये मैसेज भी बाबा को भेजा गया बहन के द्वारा। पिताजी ने कहा जाओ बाबा को बोलो इनका क्या करें। बाबा ने ऊपर से मैसेज दिया सबको आना है और सबको मेरे से मिलना है। बाबा कैसे मिलेंगे? बाबा ने बड़ी युक्ति बताई। हमारे गांव में एक स्कूल के अंदर और वहीं स्कूल के बाहर ही मंदिर है सिंह वाहिनी देवी जी का। तो मंदिर में भागवत हो रही थी सात दिन की, और जिस दिन निकलना था भागवत का समाप्ति वाला समय था, आरती होनी थी। तो हमारे बहन को बाबा ने कहा कि तुम जाओ और ऐसे बताओ कि सब लोग तैयार हो जाओ और तैयार हो कर के इसी टाइम निकल लो रात को नौ बजे। जनवरी का महीना था, कड़ाके की ठंड पड़ रही थी और बाबा ने बोला कि निकल लो, तो निकलें कैसे, क्योंकि हमारे पास कोई साधन सुविधा उस समय नहीं था, अच्छी सड़क भी नहीं थी, बाहर जाने के लिए साधन सिर्फ बैलगाड़ी हुआ करती थी। बस स्टैंड चार किलोमीटर दूर था तो भी बैलगाड़ी से जाना है। रेलवे स्टेशन पाँच छः किलोमीटर दूर था, वो भी गाड़ी से जाना है। तो अगर हम बैलगाड़ी में सभी बैठ के जाते हैं तो गांव वाले तो वहीं रोक लेंगे, विरोध करेंगे अपने परिवार वालों से, उनके साथ कुछ भी कर सकते थे। तो बाबा ने इसलिए बताया कि जब आरती शुरू हो जाए, सारा गांव आरती में पहुंच जाए तो आप लोग निकल लो, लेकिन असली जो रोड है उधर से नहीं निकलना है। बाबा ने दूसरा बता दिया कि इस रास्ते से निकलो और ना रेलवे स्टेशन पर जाओ और ना बस स्टैंड पर जाओ कानपुर जाने के लिए। तीसरा स्टेशन बाबा ने बताया और वो था पैंतीस किलोमीटर दूर। तो रात को नौ बजे हम लोग निकले, रात भर चले, और बहुत सारे जंगल, बगिया, खेत सब पार किया, गाँव मिले। तो उसमें जब हम पहुँचे तो एक देखो, एक बल, एक भरोसा बाबा कहता है, निश्चय बुद्धि विजयंती। उस समय निश्चय, लगन, एक बल, एक भरोसा। तो हम लोग निकल पड़े। जरा भी संकल्प नहीं आता था इस जंगल में कोई शेर चीते होंगे जो सामने आ जाएँगे, या इस बगिया में कोई भूत बैठा होगा हम लोग को पकड़ लेगा, या घास के अंदर चल रहे हैं तो पैरों में कोई सांप लिपट जाएगा। कुछ भी संकल्प नहीं था। तो एक तो निर्भय, निरसंकल्प, एक बल, एक भरोसा और अखंड निश्चय। इसको कहते हैं उस समय कि किस प्रकार हम लोग चलते चलते पूरी रात चले और स्टेशन पहुँचे, सवेरा हो गया। स्टेशन से कानपुर के लिए ट्रेन लिया और उस ज़माने में ट्रेन बहुत छोटी चलती थी, पैसेंजर ट्रेन। उसमें खिड़की के अंदर कोई शीशा कांच नहीं होता था, खुला खुला विंडो होता था, कोयले का इंजन होता था और कोयला का इंजन बहुत काला धुआँ निकालता था। वो ट्रेन के अंदर बैठे हुए पैसेंजर काले हो जाते थे, उनका चेहरा भी काला, वस्त्र भी काला। इस तरह से हम लोग फिर पहुँच गए बाबा के पास। वहाँ का सीन बिल्कुल सुदामा और श्री कृष्ण जैसा सुना है वैसा ही था। जैसे सुदामा कहते थे मैं अपने दोस्त से मिलने आया हूँ, लेकिन पहरेदार उनको अंदर नहीं आने देते थे। हम लोगों ने कहा हम बाबा से मिलने आए हैं, बाबा ने हमको बुलाया है। तो कानपुर में किसी को विश्वास नहीं हो रहा था कि इनको बाबा कैसे बुला लेगा, ना किसका पत्र है, ना किसी की तरफ से सूचना है, ये डायरेक्ट ऐसे आ गए गांव से, तो ऐसे कैसे बाबा बुला लेगा। कोई निश्चय नहीं करता था। हम लोग बहुत कहते थे नहीं बाबा ने बुलाया है। तो बाहर दरवाजे पर बैठे रहे लॉन के अंदर। दोपहर का भोजन हुआ, सभी लोग कर रहे थे, हम लोगों ने भी कर लिया। शाम को बाबा की क्लास भी सुन लिया हॉल के अंदर, लेकिन बाबा से कोई मिलने के लिए हमको टाइम नहीं दे रहा था। बाबा से मिलें कैसे? सर्दी में बैठे रहे।
ये ज़रूर हम लोगों ने बोला, हमारे पिताजी ने भी बोला कि हमको तो बाबा ने बुलाया है, वतन से निमंत्रण दे करके बाबा तक मेरी सूचना पहुँचा दी जाए। फिर बाबा कहते नहीं मिलूँगा तो हम वापस चले जाएँगे, मुझे कोई गिला शिकवा नहीं होगी, क्योंकि जिसने बुलाया वो मुझे वापस कर रहा है, इसलिए मुझे कोई कष्ट नहीं होगा, लेकिन सूचना तो पहुँच जाए। और अंदर ये पक्का भरोसा था कि जब सूचना पहुंचेगी, बाबा तक मैसेज पहुंचेगा कि ऐसे लोग मिलने आए हैं, तो बाबा हमको बुलाएंगे, क्योंकि बाबा ने ही निमंत्रण दिया है। तो लास्ट में बड़ी दीदी मनमोहिनी दीदी ने बाबा को बोला, रात को फिर दस बज गया था, कि बाबा सुबह का आया हुआ एक ग्रुप बैठा हुआ है और ऐसे ही बता रहा है कि हमको तो वतन से बाबा ने निमंत्रण दिया है। बाबा ने कहा बुलाओ बुलाओ जल्दी, बच्चों को देर मत करो, तुरंत बुलाओ। फिर बड़ी दीदी आई बाहर, कहा चलो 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 बाबा बुला रहे हैं, चलो अंदर। जब हम लोग गए तो वो दृश्य बिल्कुल ही सुदामा श्री कृष्ण वाला दृश्य था, और उसका ज़्यादा मैं टाइम नहीं लूँगी। और किस प्रकार से बाबा हम बच्चों को देख रहे थे, बाबा ने बिठाया, बहुत प्यार से पूछा, सब समाचार बाबा को सुनाया गया। बाबा ने कहा मेरे से बच्ची तुम इतना किलोमीटर पैदल चली तो थकी नहीं, ज़रा अपना पैर दिखाओ। तो बाबा को जब पैर दिखाया तो पैर तो सबके सूजे हुए थे, इतने मोटे मोटे जैसे कछुआ के होते हैं। फिर बाबा ने कहा शास्त्रों में सुना है कि द्रौपदी के पाँव परमात्मा ने दबाए हैं, तो मैं तुम्हारा पाँव दबाता हूँ और सब थकान दूर हो जाएगी और जितनी स्वेलिंग है वो सब चली जाएगी। तो बाबा ने मेरे पैर को दबाया अपने हाथों से, तो उसमें ऐसे लग रहा था कि सचमुच हम द्रौपदी हैं और बाबा हमारे पैर को दबा रहे हैं। और इतना एक मैजिकल था कि हमारे तो क्या सबके पैर का दर्द ख़त्म हो गया और सबके पाँव की स्वेलिंग चली गई। फिर बाबा को हमने एक खद्दर का, उस दिनों में महात्मा गांधी का था, खादी का बहुत चलता था, तो हमने भी ट्रेनिंग लिया था, उसमें हमको इनाम मिला था फर्स्ट ट्रेनिंग में, तो गलीचा था, वो हम लेके बाबा को देने गए। मन में आ गया कि ये मेरे को इनाम में मिला है, हम इसे बाबा को ज़रूर देंगे।
तो बाबा को जब दिया तो वहाँ पर बाबा ने ही बोला कि देखो बाबा तो गरीब निवाज है। तो गरीब निवाज तो तुरंत हमको अनुभव हुआ, क्योंकि बाबा ने लच्छू से कहा कि बच्ची तो खादी का गलीचा लाई है, इसको तुरंत रिटर्न करो और इसे जो है ऊलन दो, शॉल पहनाना है। तो उस समय इतना नहीं यज्ञ में होता था, थोड़ा ही होता था, कोई विशेष आया है, कोई सहयोगी है, वीआईपी है, उसको ही शॉल पहनाएगा बाबा। तो लच्छू दादी ने मना कर दिया। बाबा ने कई बार बोला, नहीं बच्ची को शॉल देना है, ले आओ। जब ना किया तो बाबा खुद उठ के खड़े हो गए और जा कर के बड़ा जो पेटी लोहे का ट्रंक था उसको खोला और ले आ कर के मुझको शॉल पहनाया। तो मुझे पहले तो ये ज्ञान नहीं था कि शॉल पहना के सम्मानित किया जाता है, लेकिन जब पता चला तो मुझे इतनी खुशी हुई कि मुझे तो डायरेक्ट भगवान ने शॉल पहना के सम्मानित कर दिया। फिर बाबा ने कहा, बच्ची तुम खड़ी हो जाओ तो हम तुम्हें सेवा में लगा लेंगे, सेंटर पर रख लेंगे। तो मुझे इसका अर्थ मालूम नहीं था। मैं उठ कर के खड़ी हो गई। सभी लोग हंसने लगे, समझ में नहीं आया क्यों हंस रहे हैं। तो बाबा का कहने का भाव तो था कि स्टैंड हो जाओ, मना अपने में मजबूत हो जाओ, और हमने समझा उठ के खड़े हो जाओ। सब हो गया, मिलन अच्छा हो गया, बाबा का प्यार मिला, बाबा का सब दृष्टि मिली। फिर बाबा ने कहा, ये बच्चे ठहरेंगे कहाँ? बड़ी दीदी ने कहा, बाबा इनकी कोई सूचना नहीं थी, तो इनके लिए कोई स्थान है नहीं ठहरने का। बाबा ने कहा, नहीं नहीं, मेरे बच्चे इतने आए हैं दूर से, इनको तो बहुत अच्छे स्थान पर रखना है। तो इनकम टैक्स के कमिश्नर थे, बाबा ने उनको कहा, उनको बुलाओ। अपनी कार लेके आए और ले जाके अपने बंगले में इन बच्चों को ठहराए। तो और सब क्या तो गेस्ट हाउस, धर्मशाला, लेकिन हम लोगों को बाबा ने कमिश्नर हाउस में ठहराया। और कमिश्नर गाड़ी ले करके आए, रात को दस बजे ले करके गए। इसी तरह चलते रहे, चार पाँच दिन बीत गया। तो जहाँ बंगले में ठहरे थे, माता जी तिलक नगर की माता जी कहलाती, बाबा भी वहाँ, तो हम लोग भी जब मिलते थे वहीं बाबा से क्लास करते थे। माता जी बोली कि आपको इतना दिन हो गया, बाबा का मिलन हो गया, आप लोग वापस कब जाएंगे? क्योंकि हम लोग भूल चुके थे कि हमें बाबा को छोड़ के जाना भी है। तो इसी प्रकार से हम लोगों ने कहा अच्छा ठीक है, जाते हैं। बाबा निकले टेनिस खेलने, बाबा ने कहा, बोलो बच्चे, क्या बात है? ऐसे इशारा किया। नहीं बाबा, आज हम वापस जा रहे हैं। कहा अच्छा। तो अर्ध चंद्रमा के रूप में हम लोग खड़े हो गए बाबा के आगे और बाबा सबको दृष्टि दे के विदाई दे रहे थे। दृष्टि देते देते मेरे को फिर बाबा ने दोबारा देखा, नीचे से ऊपर तक दो तीन बार देखा। बाबा बोले, बच्ची तुम भी जाती हो? जी बाबा। तो बाबा आगे बढ़े और मेरा हाथ पकड़ के अपने पास खींच लिया और गले से लगा लिया। कहा, नहीं बच्ची, तुमको नहीं जाने का है। और मेरे लौकिक पिताजी खड़े थे, माताजी वहीं सब थे। बाबा ने पूछा, ये बच्ची तो हमारी है, तुमको कोई एतराज़ तो नहीं है? पिताजी ने कहा, जब आपकी बच्ची है तो मुझे क्यों एतराज़ होगा, मैं कौन मना करने वाला होता हूँ। फिर बाबा ने मुझे वो इसी समय ले लिया और मेरी आयु उस समय सोलह साल की पूरी हुई थी, सत्रह साल में चल रहे थे। बाबा ने ले लिया, सारा परिवार वापस गया और मुझे लगा बस बाबा ने मुझे एक्सेप्ट कर लिया। तो इतना भी निरसंकल्प हो गई कि परिवार जा रहा है तो उसको गेट तक सियाफ करने भी नहीं गई। बड़ी दीदी ने कहा, बुद्धू जाओ सबको सियाफ करके आओ, गेट तक बंगले के बाहर छोड़ के आओ। तो मैं पहुंचा करके फिर वापस आ गई। तो नष्टो मोहा किसको कहते हैं, बाप का बनना, वो मुझे अनुभव हुआ कि वो दिन हो गया मैं बाबा के पास रही। बाबा ने अमृतसर भेजा, वहाँ ट्रेनिंग लिया, फिर मधुबन में मुझे रखा। मैं वापस कभी घर को लौट के याद ही नहीं किया और ना मैं गई। मैं सेवा में भी बाबा ने लगा दिया मम्मा ने, तो चालीस बरस तक कभी लौकिक में नहीं गई। मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा न कोई। सबसे बड़ा परिवर्तन तो यही आया कि मेरा एक ही रिश्ता है, एक ही रास्ता है, एक ही नाता है। अब मैं मधुबन में जब रहने लगी तो बाबा के साथ है तो छोटी छोटी बातें, लेकिन वो हमारे जीवन को बदलने वाली बातें। तो बाबा ने कहा, बच्ची तुम बाबा के पास हो, तो बाबा ने बहुत सारी हमको सीख भी दिया। जैसे एक बार बाबा अपने रूम की सफाई करा रहे थे, मैं झाड़ू कर रही थी, सफाई कर रही थी, और बाबा बैठ के गद्दी पे, जो पांडव भवन का रूम है, वहाँ ज़मीन में बिछा हुआ है, वहाँ बैठ के पत्र लिख रहे थे। बाबा ने कहा, देखो बच्ची, एक मक्खी बहुत तंग कर रही है, इसको तुम मारो। मैंने मारा और मैं ऐसे उठा के उसको सुपड़ी में लेके चली फेंकने। बाबा ने कहा, नहीं नहीं बच्ची, इधर आओ, इधर आओ।
ये बड़े काम की चीज़ है, ये मक्खी बड़ी सर्विसेबल है, इसको फेंकना नहीं है। अब सोचने की बात है, मक्खी कितनी सर्विसेबल होगी। तो बाबा ने जो बहन को पत्र लिखा, उसी पत्र में मक्खी भर दिया पोस्ट में, और एक लाइन बढ़ा दिया नोट करके कि बच्ची तेरी सेवा वृद्धि को क्यों नहीं पाती है? क्या तू दिन भर बैठ के मक्खी मारती है? तो मुझे लगा कि बाबा रोज़ बोलते हैं कि तुम्हें सेंटर में भेज देंगे सेवा के लिए तो ऐसा तो नहीं कि बाबा मुझे भी मक्खी भेजेंगे। तो उस सेंट, उससे क्या हुआ, इस घटना से मेरे जीवन में परिवर्तन तुरंत आ गया। नहीं, हम कहाँ भी जाएँगे तो आलस, अलबेलापन, सुस्ती कुछ नहीं, मैं सेवा मना सेवा। बाबा को ये मौका मैं नहीं दूँगी जो मुझे कभी लिखे, बच्ची तू क्या कर रही है। तो उसने घटना ने मेरे जीवन में बहुत बड़ा चेंज ला दिया। आज तक भी मेरे अंदर आलस का नाम नहीं है, इतना बड़ा परिवर्तन हुआ। इसी प्रकार से कल का दिन काल का दिन है, बाबा हमेशा कहते बच्चे जो करना है आज कर लो। तो बाहर में खाट पर बैठे थे, निवाड़ का पलंग था, दो चार और भी बहनें थी। दादा विश्वरतन कराची का हम सबको अनुभव सुना रहे थे। पलंग बहुत ढीला हो गया था। रात को बाबा दस बजे निकले, बोले बच्ची, बाबा का फोकस मेरे ऊपर था, ये निवाड़ ढीली हो गई है, इसको टाइट करो। तो जो सुन रहे थे उसमें बड़ा इंटरेस्ट आ रहा था। मैंने बोला जी बाबा कल कर लेंगे। बाबा ने कहा बच्ची तुमको पता है कल का दिन काल का दिन होता है, जो करना है अभी करना है, उतरो। तो हम सबको उतार करके बाबा ने खुद पलंग को सीधा करने के लिए हाथ लगाया। जब बाबा हाथ लगाएगा, पट्टा पकड़ेगा खींचने के लिए, तो हम उतर के ठीक करने लगे। तो हमने और विश्वरतन दादा ने ठीक किया। तो इस घटना से मैंने सोच लिया, इतना बड़ा परिवर्तन आया कि, कि हमें कभी भी कोई भी कार्य कल के लिए नहीं छोड़ना है, जो आज तक का है आज ही फिनिश कर देना है, कल के लिए नहीं छोड़ना है। तो ये आज तक जीवन में मेरे बनी हुई साधना। ऐसे ही एक बार बाबा ने कहा बच्ची तीन मास तुमको रहते हुआ तो तुम जो है वो कभी ऊपर गई दिलवाड़ा देखने, अचल घर देखने? मैंने कहा नहीं बाबा। तो बाबा ने मुझे भेजा, कहा, जाओ और जा कर के सब देख के आओ। तो मैं लगातार जाती रही एक दो तीन दिन। जो ओम प्रकाश गुलाटी भाई इस ट्रांसपोर्ट के चेयरपर्सन रहे हैं, ये दिल्ली से आए हुए थे। इन्हीं के साथ बाबा ने हमको भेज दिया कि जाओ बच्ची को घुमा के लाओ। तो वो तीन दिन हमको ले जाते थे, तब साधन नहीं होता था, पैदल जाया करते थे घूमने। जब फर्स्ट डे मैं गई तो शाम को लौट के आई तो बाबा ने बुलाया, कहा बच्ची इधर आओ। जी बाबा। तो बाबा ने कहा कायदा कहता है कि जिसने भेजा है उसको आ करके सारा समाचार सुनाना है, तो तुम क्या देख के आई बाबा को सुनाया, और तुम अच्छा क्या लेके आई? मैंने कहा बाबा चेरी लाए थे जंगल से तोड़ के। तो बड़े प्यार से बाबा ने कहा लाओ बच्ची लाओ, कहाँ है? मैंने कहा बाबा वो तो हम लोगों ने खा लिया। तो बाबा ने कहा क्यों, दिखाना नहीं चाहिए? बाबा सारे विश्व की बादशाही बच्चों के आगे खोल के देता है और बच्चे छोटी सी चेरी भी बाप को नहीं दिखाते हैं। तो ये घटना मेरे जीवन में ऐसी उतर गई कि आज दिन तक भी मैंने यज्ञ से, बाबा से, मम्मा से, दादियों से फिर उसके बाद कभी छिपाया नहीं। ऐसे बाबा ने एक दिन क्लास में बुलाया, बच्चे आओ, आ करके ये टोली बांटो। तो एक भाई की तरफ से बुलाया, एक बहनों की तरफ से बुलाया। तो जब बहन और भाई आए तो बाबा ने बोला कि जब छः महीना से रोया ना हो वो बहन टोली बांटे, और जो भाई है वो गुस्सा ना किया हो वो टोली बांटे। तो बाबा ने हमारे से दोनों उठ गए, तो बाबा किसको दे अब रुक गए, बांटा ही नहीं टोली, क्योंकि भाइयों की कमजोरी गुस्सा है और बहनों की कमजोरी रोना है। तो बाबा ने ऐसे फिर पेड़ा था, ऐसे उछाला क्लास को, और मैं छोटी थी, आगे ज़मीन में बैठी थी, तो मैंने पांच पेड़े कैच किए। जब पांच कैच किया तो बाबा ने बुलाया, कहा बच्ची कितने पेड़े लिए? मैंने बड़ी खुशी से बोला बाबा पांच। बाबा बोले क्यों? ये गिनती के पेड़े हैं और गिनती के भाई बहन हैं, तो ये परिवार है, तुम्हें ख्याल आया कि मेरा परिवार है? तो चार पेड़ा तो स्पॉट में लाके रखना चाहिए, ला कहता है, और एक पेड़ा लेना चाहिए। फिर बाबा के कहने से मैंने रखा और उस दिन से ये धारणा बना ली कि मुझे अपने परिवार के साथ मिल कर के बराबर का हक रखना है, किसका हक नहीं मारना है।